दोस्तों BS6 Splendor और अदर एफ आई बाइक्स में आपको बहुत सारे sensors जो हैं देखने को मिलते हैं। यदि आप जानना चाहते हैं कौन-कौन से sensor हैं तो इस वीडियो को ज़रूर से अंत तक का देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है चंदन और आप देख रहे हैं CB Garage. पहले शुरुआत करते हैं सबसे बेसिक sensor की, जो कि है Throttle positioning sensor, जिसे शॉर्ट फॉर्म में टीपीएस sensor भी बोलते हैं। ये sensor जो है आपको जो है कार्बोरेटेड बाइक्स में भी देखने को मिल जाता है, लेकिन कार्बोरेटेड बाइक्स में इसका कुछ और फंक्शन होता है और fuelinjected bikes में कुछ और फंक्शन। तो इसका क्या मेन फंक्शन है, तो जैसे कि आप जानते हैं कि जो हमारा fuelinjected bike है उसमें जो फ्यूल है वो ऑटोमेटिकली नहीं जाता है। जैसे कि हमारे कार्बोरेटेड बाइक में था, जब हम एक्सीलेटर देते थे तो हमारा जो फ्यूल और एयर का मिक्सचर था वो ऑटोमेटिकली सिलेंडर तक पहुंच जाता था, लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता है। तो इसमें जो हमारे टीपीएस जो है हमारी मदद करता है। तो टीपीएस किस प्रकार से मदद करता है, तो जब हम एक्सीलेटर देते हैं या हमारे जो गैस पेडल को है दबाते हैं तो क्या होता है, जो हमारा बटरफ्लाई वाल्व है वो ओपन होता है। तो इस बटरफ्लाई वाल्व की पोजीशन को मॉनिटर करने का काम कौन करता है, ये टीपीएस करता है। तो मान लीजिए जब हमारा बटरफ्लाई वाल्व खुल गया तो इससे क्या हुआ, केवल एयर, एयर, एयर गई अंदर हमारे सिलेंडर के अंदर, या हमारे जो, हमारा जो Intake Manifold होता है उसके अंदर केवल एयर एंटर करी। अब लेकिन, अ, यदि हमें फ्यूल चाहिए तो फ्यूल किसकी मदद से जाएगा, इंजेक्टर की मदद से जाएगा। तो जब ए, इतना बटरफ्लाई वाल्व खुला तो कितना अमाउंट ऑफ फ्यूल जाना चाहिए ये डिसाइड कौन करेगा, ईसीयू करेगा। और ईसीयू को सिग्नल किसकी मदद से मिलेगा, टीपीएस की मदद से मिलेगा। तो जब टीपीएस इस ईसीयू को sensor, सेंस, अ, सेंस अपनी सिग्नल भेजेगा कि इतना ज़्यादा जो हमारा बटरफ्लाई वाल्व है वो खुल चुका है, तो उस हिसाब से जो है ईसीयू उसको हमारे जो इंजेक्टर है उसको वोल्टेज देगा और उस हिसाब से जो हमारा, अ, अ, हमारा जो इंजेक्टर है वो ओपन होगा और उस हिसाब से फ्यूल इंजेक्ट करेगा। तो जिस हिसाब से ये बटरफ्लाई वाल्व होगा ओपन होगा तो इसकी पोजीशनिंग को कौन सेंस करेगा, टीपीएस सेंस करेगा। तो टीपीएस इस से-, जो इसने सेंस किया उसको कहाँ भेजेगा, ईसीयू तक भेजेगा और ईसीयू उस सिग्नल के बेसिस पे जो है हमारे इंजेक्टर को क्या भेजेगा, वोल्टेज भेजेगा और उस हिसाब से हमारा इंजेक्टर खुलेगा। तो जितना ज़्यादा ये बटरफ्लाई वाल्व खुलेगा उतना ज़्यादा जो हमारा, हमारा फ्यूल है वो इंजेक्टर की मदद से इंजेक्ट होगा। तो ये है फंक्शन टीपीएस sensor का। दूसरा जो sensor है यहाँ पर दोस्तों वह है मैप sensor. इसकी फुल फॉर्म है Manifold Absolute Pressure Sensor. तो जैसे कि इसका नाम सजेस्ट कर रहा है, ये क्या करता है, Manifold के अंदर कितना प्रेशर डेवलप हो रहा है उसको सेंस करने का काम करता है। इसका और एक काम होता है कि ये सेंस करता है कि इंजन के ऊपर, इंजन जो है नॉर्मल कंडीशन में रन कर रहा है या हार्ड कंडीशन में रन कर रहा है।
तो ये कैसे काम करता है? तो सबसे पहले जब हम हमारा बटरफ्लाई वाल्व कम ओपन होता है तो हमारे Manifold के अंदर ज़्यादा प्रेशर डेवलप होता है। क्यों? क्योंकि सक्शन स्ट्रोक के दौरान एयर कम जा रही है तो जाहिर सी बात है प्रेशर कम ज़्यादा डेवलप हो रहा है Manifold के अंदर। तो जब प्रेशर ज़्यादा डेवलप हो रहा है तो ये सेंस कौन करता है? मैप sensor सेंस कर लेता है। और मैप sensor इस सेंस की हुए सिग्नल को कहाँ भेजता है? हमारे ईसीयू तक भेजता है। तो ईसीयू उस समय क्या कर, कोशिश करता है? ईसीयू सेंस कर लेता है कि हमारा जो कंडीशन है इस समय हमारा जो हमारी जो व्हीकल है वो क्या कर रहा है? क्रूज करने की कोशिश कर रहा है, मतलब नॉर्मल कंडीशन में रन कर रहा है। तो उस समय क्या करता है ईसीयू फ्यूल तो कम भेजता है लेकिन एयर ज़्यादा भेजता है। उस समय क्या वो करता है? लीन मिक्सचर भेजने की कोशिश करता है क्योंकि उस समय उतने ज़्यादा कम्बशन की ज़रूरत नहीं है। अब मान लीजिए बटरफ्लाई वाल्व ज़्यादा ओपन है तो इस समय जो प्रेशर है Manifold के अंदर वो क्या कैसा डेवलप होगा? तो वो मैं प्रेशर के कैसा डेवलप होगा? वो कम डेवलप्ड होगा प्रेशर के अंदर, क्योंकि जो हमारा जो बटरफ्लाई वाल्व वो ज़्यादा खुल चुका है तो सक्शन स्ट्रोक के दौरान प्रेशर यहाँ क्या हो गया? कम हो गया। तो कम हो गया तो ये सेंस कौन कर लेता है? मैप कर लेता है। मैप इस चीज़ को सेंस कर लेता है और इस सेंस के हुए सिग्नल को कहाँ भेजता है? ईसीयू तक भेजता है। तो ईसीयू क्या करता है इस समय क्या करता है? रिच मिक्सचर भेजने की कोशिश करता है, मतलब फ्यूल ज़्यादा भेजने की कोशिश करता है, क्योंकि वो समझ जाता है कि एक्सीलेटर पूरा दिया है तो एक्सीलेटर अगर पूरा दिया है मान लीजिए तो उसको ज़्यादा स्पीड की ज़रूरत है, मतलब ज़्यादा अच्छे कम्बशन की ज़रूरत है। तो ज़्यादा अच्छे कम्बशन की ज़रूरत है तो वो उस उस प्रकार से फ्यूल के मिक्सचर को रिच कर देता है। तो इस प्रकार से मैप sensor का क्या काम है कि मैप sensor जो है हमारे Manifold के अंदर के प्रेशर को सेंस करता है और दूसरा फ्यूल रिच भेजना है या लीन भेजना है ये फिर ईसीयू को सिग्नल भेजता है। तो इस प्रकार से हमारा मैप sensor जो है काम करता है। इसके बाद जो तीसरा sensor है वो है Crank पोजिशनिंग sensor या Crank position sensor. तो Crank position sensor का क्या काम होता है, ये ये डिसाइड करता है कि कब इग्निशन कराना है या कब इग्निशन नहीं कराना है, मतलब कब स्पार्क प्लग को सिग्नल भेजना है कि तू अब इग्निशन करा या अब इग्निशन मत करा। तो इसके लिए जब हम देखना तो हमारे पिकअप कॉइल यूज़ होती थी पहले, अब जो है जो हमारे Crank पोजिशनिंग sensor जो है यूज़ होता है। तो Crank position sensor कैसे काम करता है, तो हमारे जो हमारा जो क्रैंक पोजीशन जो हमारी हमारा क्रैंक शाफ्ट होता है तो उसमें जो छोटे छोटे मैग्नेट्स लगा दिए होते हैं। तो जब ये मैग्नेट्स इसके अराउंड घूमते हैं तो इसको पता चल जाता है कि इस समय सिग्नल भेजना है वहाँ हमारे हमारे स्पार्क प्लग तक या इस समय नहीं भेजना है। तो ये क्या काम करता है, एक तो हमारे पोजीशनिंग सेंस करता है क्रैंक शाफ्ट की और दूसरा ये आरपीएम सेंस करने की कोशिश करता है। तो इसका मेन काम क्या है कि ये कब इग्निशन कराना है या कब इग्निशन नहीं कराना है, ये जो हमारा Crank पोजिशनिंग sensor का काम है।
इसके बाद जो sensor आता है वो है बैंक एंगल sensor. तो बैंक एंगल sensor का क्या काम है, मान लीजिए बहुत सारी बार क्या होता है एक्सीडेंट हो जाते हैं, तो जब हमारी गाड़ी लेट जाती है तो हम क्या है, हम नहीं चाहते हुए भी हमारे हमसे जो एक्सीलेटर है वो जो है दबा रह जाता है, तो इस कारण से जो एक्सीडेंट है वो ज़्यादा सीरियस हो जाता है। तो उससे बचने के लिए जो है बैंक एंगल sensor का यूज किया गया है। तो बैंक एंगल sensor क्या करता है, जब हमारी जब हमारा व्हीकल मान लीजिए एक्सीडेंट की वजह से गिर जाता है तो ये इंजन से क्या करता है, पावर ऑटोमेटिकली कट ऑफ कर देता है। तो इससे जो एक्सीडेंट है वो बहुत सारे जो सीरियस एक्सीडेंट है वो होने से बच जाते हैं। तो ये था बैंक एंगल sensor. अब जो sensor आता है वो है engine oil temperature sensor. तो जैसे कि इसका नाम ही बता रहा है, ये sensor क्या करता है, engine oil के टेम्परेचर को नाप नापने का काम करता है। तो engine oil के टेम्परेचर को मापने का क्या फ़ायदा हुआ, तो इससे ये फ़ायदा हुआ कि ये जो है इंस्ट्रूमेंटल कंसोल पे जो है डैशबोर्ड पे एक इंडिकेशन दे देगा कि आपके टेम्परे engine oil का जो टेम्परेचर है वो ज़्यादा हाई है। तो इससे क्या होगा कि आपको इंजन जो है शट डाउन करने की ज़रूरत है कुछ देर के लिए, मतलब इंजन को कूल होने की ज़रूरत है। तो अगर यदि engine oil ज़्यादा गर्म हो जाएगा तो उससे क्या होगा, वो वेपराइज हो जाएगा ज़्यादा हॉट होने से। तो अगर वेपराइज हो गया तो वो लुब्रिकेशन नहीं दे पाएगा, जिस कारण से इंजन कंपोनेंट को है जो है डैमेज हो सकता है। तो ये है function engine oil temperature sensor का। इसके बाद एक sensor और आता है, वो है intake air temperature sensor. तो जैसे कि इसका भी नाम बता रहा है, ये क्या करता है, intake जो हमारे intake Manifold में एयर आ रही है उसको उसका टेम्परेचर सेंस करने का काम करता है। तो इसका क्या फंक्शन हुआ, इससे क्या फ़ायदा हुआ हमें, तो इससे ये फ़ायदा हुआ, मान लीजिए हमारी जो जब हमने थ्रॉटल वाल्व, हमारा जो वाल्व है वो ओपन हुआ, बटरफ्लाई वाल्व, तो जो एयर आई वो थोड़ा सा वार्म है, जो नॉर्मल टेम्परेचर है उससे वार्म है। तो आप इसका जब ये एयर वार्म है जब तो, तो इसका जो इसकी जो डेंसिटी है वो थोड़ा सा कम है नॉर्मल एयर से। यदि इसकी डेंसिटी कम है तो इसको इसको इग्नाइट करने के लिए लेस फ्यूल की ज़रूरत पड़ेगी, इसको प्रॉपर कम्बशन करने के लिए लेस फ्यूल की ज़रूरत पड़ेगी। तो उस समय क्या करेगा, ये जो हमारा इंजेक्टर है वो कम फ्यूल इंजेक्ट करेगा, जिस कारण से प्रॉपर जो है कम्बशन हो सके। और यदि जो एयर है वो नॉर्मल कंडीशन में है तो हमारा जो फ्यूल है वो नॉर्मली जो है जाएगा, जैसे नॉर्मल कंडीशन में जाता है। तो ये जो आईएटी sensor है, ये intake air temperature sensor, ये काफ़ी ज़्यादा जो है इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है इंजन की एफिशिएंसी को मेंटेन करने में। तो ये थे दोस्तों कुछ sensor जो कि हमारे हमारे जो ई एफ आई bikes हैं या जो BS6 bikes हैं उनमें आते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। यदि ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you friends.